क्या आप जानते हैं कि पहले के जमाने में असाध्य से भी असाध्य रोग को ठीक करने के लिए गाय के दूध से बने हुए घी का इस्तेमाल किया जाता था? जी हाँ, वही घी जो आप खाते हैं। तो रंग और रूप निखारना घी के लिए कौन सी बड़ी बात है, है कि नहीं? आपके किचन का सबसे एक्सपेंसिव इंग्रेडिएंट होने के अलावा घी आयुर्वेद में भी बहुत इंपॉर्टेंट मेडिसिनल वैल्यू रखता है। जी हाँ, ये आपकी Skin के लिए, आपके बालों के लिए, आपकी आंखों के लिए, जी हाँ, दृष्टि के लिए, आपके डार्क सर्कल्स के लिए, लिप्स के लिए, आपके पिगमेंटेशन के लिए, आपके डार्क Knuckles के लिए, आपकी कोई भी परेशानी आप बस बोलिए, GHEE can fix it. तो आइए बात करते हैं कि इन सर्दियों में घी का सही इस्तेमाल कैसे किया जाए to have the best of things for you. करें बात? Everybody ready? Let's talk. Preity प्रेरणा के परिवार के हर एक सदस्य को मेरा सादर प्रणाम। आशा करती हूँ आप सभी स्वस्थ हैं, खुश हैं, अपना ख्याल रख रहे हैं और काफ़ी पॉजिटिव हैं। आज के वीडियो में एज I stated हम घी के बारे में बात करने के लिए आए हैं। अगर चैनल पर नए हैं तो मैं ऐसे ही इंटरेस्टिंग बहुत अमेजिंग टॉपिक्स आप लोगों के लिए लेकर आती हूँ, तो आप भी हमारे परिवार का हिस्सा ज़रूर बनना चाहेंगे। नीचे जो लाल रंग का बटन है उसे क्लिक कर दीजिए, उसके बगल में बेल आइकन है उसे भी क्लिक कर दीजिए, क्योंकि जैसे ही मैं वीडियो अपलोड करती हूँ मेरा पूरा परिवार यहाँ पर होता है और आप हमारा हिस्सा बन जाएंगे तो आप भी टाइम ले आएंगे, आएंगे ना? तो जल्दी से कर दीजिए। घी का एप्लीकेशन अगर रोटी पर हो, जी हाँ, घी से चुपड़ी हुई रोटियां, तो स्वाद ही कुछ और है, है कि नहीं? लेकिन अगर यही एप्लीकेशन अपने चेहरे पर करना हो तो अयो बहुत चिपचिपा है, नहीं कर सकते। लेकिन to my beautiful people out there, आज मैं आप लोगों के साथ जो कुछ भी शेयर करूंगी, अगर आपने विंटर सीजन में कर लिया ना तो समर सीजन में आपको हमसे प्रेम हो जाएगा। सच बोल रहे हैं, करके देख लीजिए। सबसे पहले शुरुआत करते हैं बालों से। क्या बालों में घी का एप्लीकेशन कर सकते हैं? जी बिल्कुल कर सकते हैं। आप बेहद खुश हो जाएंगे कि घी आपके पूरे के पूरे स्कैल्प में जितनी परेशानियां हैं, may be dandruff, may be itchy scalp, may be any sort of deposition या फिर कोई केमिकल अगर एक्यूमुलेशन है स्कैल्प में, उस सबको झाड़ू मार देता है। आपके स्कैल्प, आपका जो hair है उसको इतना शाइन देता है। किसी भी प्रकार की परेशानी जो आपके क्यूटिकल्स झेल रहे हैं उन्हें ठीक कर सकता है। GHEE is a superman for your hair. लेकिन ये चिपचिपा होता है, ठीक से नहीं धुलता है, हम परेशान हो जाते हैं जिस दिन घी लगाते हैं, हम परेशान हो जाते हैं जिस दिन घी लगाते हैं। तो my beautiful wonderful people, आप लोग दही ले सकते हैं, हल्का सा मसाज कर सकते हैं ताकि दही जो है वो घी को एब्जॉर्ब कर लेगी और तब जब आप शैम्पू करेंगे तो आपका घी एक बार में निकल जाएगा। और अगर आप डायरेक्टली अच्छे से वॉश करते हैं तो वेरी गुड, डायरेक्टली वॉश कर लीजिए। थोड़ा सा ज़्यादा शैम्पू लगता है, it's okay.
लेकिन घी अच्छे से वॉश करना चाहिए। That is the only thing जिसका आपको ख्याल रखना है। देखिए, आप घी को हल्का सा वार्म करके अपने स्कैल्प पर मसाज कर सकते हैं और अगर कहीं लेंथ पर घी का एप्लीकेशन कर लिया तो हैरान होना निश्चित है, ये मैं आपसे शर्त लगा सकती हूँ, क्योंकि सरसों के तेल से जितनी शाइन आपके बालों में आती है उससे कहीं ज्यादा घी से आती है। लेकिन अगर आपको डाउट है कि भाई हम तो इतनी चिकनाई साफ नहीं कर सकते, तो आप लोग क्या करेंगे, आप चावल का पानी बॉईल कीजिए। अगर आपके घर में चावल बनता है, प्लीज नमक नहीं होना चाहिए, मेजर कंफ्यूजन। जब भी आप बालों से रिलेटेड कोई भी काम करें, नमक नहीं होगा। डन। चावल को अच्छे से बॉईल कर लीजिए। जैसे आप मतलब दिन के टाइम पे अगर चावल बनाते हैं तो ये जो स्टार्ची वाटर है चावल का, इसमें आप थोड़ा सा घी मिला लीजिए वार्म वाटर में ही, और ये बालों में लगा के देखिए। देखिए, एक तो ये डाइल्यूट हो गया घी, बहुत ज्यादा कॉन्सेंट्रेटेड घी नहीं है, स्टार्च वाटर के साथ है, तो अलग बेनिफिट। मैं एक सेपरेट वीडियो आपको दिखा चुकी हूँ इस पर कि कैसे स्टार्ची वाटर एंड GHEE can do wonders for your hair. आपके बाल मतलब ऐसे लहरा जाएंगे ना कि आपको, आप बोलेंगे मेरे बाल है क्या ये, इट्स दैट अमेजिंग. और जिन लोगों को हेयर ग्रोथ चाहिए, यही जो स्टार्ची वाटर एंड घी है रेगुलरली विंटर सीजन में करिए कि कमाल के हो जाएंगे बाल, अपीयरेंस में भी और otherwise health wise also. Number two for skin. देखिए, घी आपकी स्किन के लिए एक वरदान साबित हो सकता है। आप लोगों को थोड़ा सा घी लेना है, पिंच ऑफ टर्मरिक, अगर किचन हल्दी ले रहे हैं तो बहुत थोड़ी सी लीजिए क्योंकि पीलापन आ जाता है। Kasturi Haldi है तो बल्ले बल्ले, इन दोनों को अच्छे से मिक्स कीजिए अपने पूरे चेहरे पर, अपनी पूरी गर्दन पर, अपने लिप्स पे, अराउंड योर माउथ। मैं अपनी इस वीडियो में आपको दिखा चुकी हूँ कि घी का एप्लीकेशन माउथ के अराउंड करने से जो डार्कनिंग आ जाती है, एनी रीजन, किसी भी रीजन से आ सकती है, उसको आप फिक्स कर सकते हैं। आपको डार्क सर्कल्स हैं, इसको ये क्योर कर सकता है। अगर आपके डार्क लिप्स हैं तो भी आप इसको यूज कर सकते हैं। अगर किसी भी पोर्शन में आपके स्किन में डार्कनिंग है, this could be the magic for you. क्या ऑयली स्किन वाले यूज कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हैं। एक्टिव पिंपल्स हैं, आप भी कर सकते हैं। हमारी स्किन पर already pigmentation and other problems हैं, जी आप तो बिल्कुल कर सकते हैं। आपके लिए तो ये बहुत अच्छी मेडिसिन है। तो आप घी प्लस टर्मरिक मिलाकर पूरी स्किन पर लगा सकते हैं। कहीं पर भी आपको डार्कनिंग है, कहीं पर भी आपको कोई चोट का निशान है, उसमें भी ये काफी कारगर साबित होता है। जी हाँ, घी के अंदर इतने ब्यूटीफुल फैटी एसिड्स होते हैं जो कि खाने पे तो रिजल्ट्स देते ही हैं, लेकिन लगाने पर भी गजब का जो कहते हैं ना ग्लो, वो ले आते हैं। Number three for fixing your dead skin areas. अब वो कौन-कौन से होते हैं? देखिए, कुछ लोगों में जो नकल एरिया होता है ये काफी ज्यादा डार्कन्ड होता है और यू नो काफी सख्त हो जाती है ये स्किन। एल्बो की स्किन आपकी सख्त हो जाती है, एंकल की, अ, हो जाती है, नीज की हो जाती है। तो इन एरियाज को फिक्स कर पाना थोड़ा सा यू नो डिफिकल्ट हो जाता है कि यार ये सॉफ्ट ही नहीं हो रहे हैं तो फिक्स कैसे करें। तो आप लोग इन जगहों पर स्पेसिफिकली घी का एप्लीकेशन डायरेक्टली कर लीजिए। वार्म कर सकें तो बहुत ही बढ़िया, अदरवाइज डायरेक्टली अप्लाई कर लीजिए।
एंड कुछ दिनों में आपको दिखेगा कि वो जो डेड Skin बिल्कुल स्टिफ हो गई थी वो फिक्स होने लगी है। And then you can do so many remedies for yourself कि ये अपने आप फिक्स हो जाएगी। जी हाँ, घी के अंदर सारे विटामिन हैं, आप जानते हैं बात ना, शायद vitamin A, vitamin C, vitamin K, vitamin E, ये सारी चीजें घी में ऑलरेडी होती हैं। एक चम्मच घी अगर आप एक दिन में खाते हैं तो दिन भर की जो विटामिन की आपकी रिक्वायरमेंट है ए के ई की, वो ऐसे ही पूरी हो जाती है। है ना कमाल? तो इसीलिए खाइए भी और लगाइए भी and see the magic for yourself कि ये क्या कमाल आपकी Skin पर कर रहा है। जितनी भी परेशानी वाले एरिया हैं वो यूँ ठीक होने लगेंगे और आप बोलेंगे कि भाई घर पे ही था सब कुछ। वो क्या है वो कहावत, बगल में बच्चा व्हाटएवर, राइट डाउन क्या कहावत है। नंबर फोर, क्रैक्ड हील्स। देखिए मैं आप लोगों के लिए एक specific video on cracked heels लेकर आने वाली हूँ, लेकिन अगर इन सर्दियों में आपको क्विक फिक्स चाहिए तो बिलीव मी घी और इसमें आप वैक्स को पिघला लीजिए। It should be herbal wax, मतलब ऐसा कैंडल वाली वैक्स नहीं जिसमें टॉक्सिन्स होते हैं। आप उसको ले लीजिए, पिघला लीजिए आपस में और उसका एप्लीकेशन आप अपने पैरों में, एड़ियों में करिए and see the magic for yourself. कभी आपकी एड़ियां परेशान होंगी ही नहीं। बहुत सारे लोग वैसलीन का इस्तेमाल करते हैं, जबकि आप सबको उसका पूरा नाम पता है कि ये वैसलीन पेट्रोलियम जेली है जो क्रूड ऑयल पेट्रोलियम से मिलती है, पेट्रोल जिससे मिलता है उसी से मिलता है। इस वजह से वैसलीन का एप्लीकेशन करके अगर आप कहीं धूप में चले गए तो पेट्रोल की तरह फुक जाएंगे। मतलब मजाक कर रही हूँ, लेकिन डेफिनेटली आपका इतना ज्यादा रंग, अ, सांवला या व्हाटएवर डार्कनिंग हो जाएगी, फिर आप बोलेंगे कि हम तो डार्क हो गए सर्दियों में, हमने तो कुछ किया ही नहीं। वैसलीन पेट्रोलियम जेली नहीं लगानी, मतलब कोई भी पेट्रोलियम जेली नहीं लगानी बाहर जाने से पहले। रात को सोते समय आप लगा सकते हैं, लेकिन लेट मी वार्न यू, जब आप अपने क्यूटिकल्स में, आप सब बोल रहे हैं Nails कैसे बढ़ाने हैं, Nails कैसे बढ़ाने हैं, इसमें आप पेट्रोलियम जेली लगाते हैं, बहुत सारे लोग सॉफ्टनिंग के लिए लगा सकते हैं, इट्स नॉट लाइक नहीं कर सकते, लेकिन इन द लॉन्ग रन जब आप रिपीटेडली करते हैं तो आपके क्यूटिकल्स पूरे ड्राई हो जाते हैं। किन किन ने एक्सपीरियंस किया please write it down, let others know as well कि ये सच में होता है। Number five, for your overall health. जी हाँ, आपको एक चम्मच घी हर दिन खाना है। कब खाएं? अगर खाली पेट खा सके ना तो believe me it is another food all together, क्योंकि एक पूरा का पूरा पैकेज है एक चम्मच घी आपकी बॉडी के लिए, और आपकी बॉडी इसको इत्मीनान से डिसइंटीग्रेट करती है और अच्छे से यूटिलाइज करती है हर प्रकार की चीज़ के लिए, आपकी बुद्धि से लेके, आपकी दृष्टि से लेके, आपकी अपीयरेंस Skin से लेके, बालों से लेके हर चीज़ फिक्स हो जाती है। एंड बिलीव मी, ये अमेजिंग फैटी, अ, जो एसिड्स आप अपनी बॉडी में डालते हैं ना, ये आपकी बॉडी स्टोर कर लेती है इस सीजन में और अगले सीजन में इस्तेमाल करती है। जी हाँ, ये चिकनाई नहीं है, ये गजब की रेमेडी है आपकी ओवरऑल हेल्थ के लिए।
तो आशा करती हूँ मेरे परिवार को ये जो अमेजिंग फैक्ट्स थे घी के ये पसंद आए हैं और इसको आप अपने लिए यूज़ भी करेंगे। They are absolutely cost effective. आप सबके घर में घी होता है, make the full use of it and आप इसको इत्मीनान से लगाइए। आप सब कंफ्यूज रहते हैं कि भाई खाने के लिए तो ठीक है, लगा सकते हैं क्या? जी, जो आप खा सकते हैं वो आप लगा सकते हैं, इसके लिए बिल्कुल भी कंफ्यूज मत होइए। अगर आपके पास ऑर्गेनिक घी है तो बहुत ही बढ़िया, नहीं है तो जो घी आप खाते हैं उसका आप you know इस्तेमाल कर सकते हैं and make the full use for yourself. So throughout the shoot of this video मैं अपने आप को लेफ्ट राइट एडजस्ट कर रही थी ताकि ये धूप मेरे चेहरे पर ना आए, लेकिन ये आ चुकी है। आई होप आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो। अगर पसंद आई है तो do let me know in the comment section, do give it a thumbs up and do share it with your friends and family. मैं आप सभी से मिलती हूँ अपनी अगली वीडियो में with something magical for your skin, hair and health. तब तक के लिए आप खूब घी खाइए, घी लगाइए, इसके बेनिफिट्स के बारे में पढ़िए एंड एंजॉय करिए। Preity प्रेरणा के चैनल से तो जुड़े ही है ना उसके बाद, ठीक हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। आपको घी के बारे में जितनी भी बातें मैंने कही हैं वो पसंद आई हैं। अगर पसंद आई हैं तो do give it a thumbs up. इसको अपने लिए वो अच्छा था, छड़ा क्या।